तो चलिए मैं आपको बताना स्टार्ट करती हूँ कि मैंने क्या क्या सामग्री ली है और पन, शाही पनीर कैसे बनाना है। तो यहाँ पर मैंने हरे धनिया को काट कर ले लिया है। मैंने यहाँ पर एक गोटा लहसुन लिया और उसको छील कर रख लिया और एक इंच अदरक का टुकड़ा। मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज लिया है। यहाँ पर मैंने पाँच हरी मिर्च ली है और यहाँ पर मैंने तीन टमाटर भी लिए हैं। और यहाँ पर मैंने खड़े मसाले में कबाब चीनी और शाही जीरा ले लिया है, दो इलायची, एक इंच दालचीनी, दो लौंग और थोड़ा सा जीरा गोल के ले लिया और यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है और इसे मैंने अच्छे से काट लिया है। ये देखिए, इसे मैंने क्यूब शेप में सब तरफ़ से बराबर ही काटा है सारे पीसेस को। मैंने यहाँ हरी मिर्च, प्याज और टमाटर को अच्छे से काट लिया और काट कर रख लिया। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई चढ़ा दिया और मैं इसमें अब ऑयल डाल रही हूँ। अब मैं इसमें काटे हुए टमाटर, प्याज डाल दे रही हूँ और यहाँ पर मैंने लहसुन और अदरक भी डाल दिया। और यहाँ पर मैं अपने सारे खड़े मसाले भी डाल दे रही हूँ। और ये कटी हुई हरी मिर्च भी। अब हम इस सबको अच्छी तरह से चला लेंगे और हम इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि टमाटर के छिलके अच्छे तरह से गल नहीं जाते। इस प्रोसेस में हमें लगभग पाँच मिनट लगेगा, पाँच से सात मिनट, और हमारे टमाटर के छिलके बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाएँगे। देखिए हमारे टमाटर के छिलके अब गलने लगे और हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, अब ये हो गया। अब हम इसे निकाल लेंगे और यहाँ पर मैंने इसे मिक्सी जार में डाल दिया है और अब मैं इसे मसाले को ग्राइंड कर लूँगी। देखिए तो मैंने यहाँ पर ग्राइंड कर लिया है। अब मैं मसाले को एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। ध्यान रखें कि हमें हमारे मसाले को बिल्कुल अच्छी तरह से पीसना है, एकदम फाइन पेस्ट। देखिए हमारे मसाले कितने एकदम अच्छी तरह से पीस गए हैं। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल लूँगी और मसाले को अच्छी तरह से निकाल लूँगी। ये देखिए हमारे मसाले पीसकर बिल्कुल तैयार है। अब मैं यहाँ पर कढ़ाई में दो चम्मच बटर डाल रही हूँ।
और इसमें एक चम्मच लाल मिर्च और आधे चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। और मैं यहाँ पर थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल रही हूँ। और अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ। और जो पनीर मैंने काट के रखे थे उसे इसमें डाल दे रही हूँ। और ये इस तरह से हमारे पनीर काफ़ी अच्छी तरह से फ्राई हो जाएँगे और इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो हमें इस अपने पनीर को अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। ये देखिए हमारे पनीर अच्छे से फ्राई होने लगे हैं। इसे फ्राई करने में हमें लगभग दस मिनट लगा है। तो हम इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। देखिए अब मैं अपने पनीर को इस निकाल ले रही हूँ एक प्लेट में। ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अरे पनीर फ्राई होके बिल्कुल रेडी है। अब मैं उसी कढ़ाई में एक चम्मच और बटर डालूँगी और इसके बाद मैंने जो मसाले पीस कर रखे थे उसे इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से हम चला लेंगे अपने मसाले को। अब मैं देखिए यहाँ पर मैं अब मसाले में हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच से थोड़ी कम ही ली थी। अब मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने एवरेस्ट का शाही पनीर मसाला इस्तेमाल किया है, आप कोई सा भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक चम्मच शाही पनीर मसाला डाला है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए अब इसमें कुछ ज़्यादा करने को बाकी नहीं है। अब हमें बस अपने मसाले को बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई करना है। ये देखिए हमारे मसाले अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं, लेकिन ये अभी पूरी तरह से फ्राई नहीं हुए। इसे हम अभी अच्छी तरह से कुक करेंगे। मसाले फ्राई करने में हमें पंद्रह मिनट समय तो लग ही जाएगा। अब मैं यहाँ पर क्रीम ऐड कर रही हूँ। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है। इससे हमारा जो ग्रेवी है उसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इससे हमारी जो ये ग्रेवी है वो काफ़ी क्रीमी भी दिखने लगती है। देखिए हमारे मसाले भुनकर बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो गए हैं। ये काफ़ी सूख भी गया है। अब मैं यहाँ पर पानी ऐड करूँगी इसमें। तो मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी डाला है। आप मसाले के थिकनेस को देखकर यहाँ पर इसकी ग्रेवी को इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे मसाले कितने स्मूथ दिख रहे हैं।
और अब मैं इसमें अपने फ्राई किए हुए पनीर डाल दूँगी और इसे अच्छी तरह से चला लूँगी। हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और बस सब ये पाँच मिनट में बिल्कुल तैयार हो जाएँगे। तो अब मैं यहाँ पर इसमें हरे धनिए ऐड करूँगी और इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो देखिए, अब ये बिल्कुल बन कर के तैयार है और अब हम इसे अच्छी तरह से सर्व कर लेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने अपने शाही पनीर को सर्व कर लिया है और ये काफ़ी सुंदर भी दिख रहा है और खाने में भी उतना ही टेस्टी है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ पूड़ी, पराठा या फिर नान के साथ भी सर्व कर सकते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। सो प्लीज़ आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching my video. Thank you. Bye bye.